Rojana Rashifal देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें।
नमस्कार मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube channel में। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं बुधवार 21 जुलाई आपका दैनिक राशिफल, जो कि यह राशिफल आपके चंद्र राशि पर आधारित है। मित्रों, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में क्या पॉजिटिव रहने वाला है, साथ ही स्वास्थ्य, कैरियर और धन की स्थिति कैसी रहने वाली है, जानने के लिए इस वीडियो के शुरू से अंत तक जरूर बने रहें। मित्रों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। Aaj 21 जुलाई और बुधवार का दिन है। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि बन रही है। यह शाम के 4:26 तक रहने वाला है और इसके उपरांत त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रहेगी ज्येष्ठा नक्षत्र। यह शाम के 6:30 तक रहने वाला है और इसके उपरांत मूल नक्षत्र आरंभ हो जाएगी। आज का सूर्य उदय का समय सुबह के 5:56 पर और सूर्यास्त होगा शाम 7:09 पर और सूर्य राशि रहेगा कर्क राशि पर। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि, इसके उपरांत धनु राशि पर गोचर करने वाले हैं, जो कि यह ठीक शाम के 6:30 तक रहने वाला है और आज के दिन शुभ समय नहीं है। राहु काल की बात करें तो यह दोपहर के 12:33 से दोपहर 2:12 तक रहने वाला है। राहु काल के समय में निवेश करने से बचना चाहिए क्योंकि यह समय अशुभ माना जाता है। चलिए अब बात करते हैं दैनिक राशिफल। वृषभ राशि वाले जातक, हम आपको बताना चाहेंगे आज आपको किसी प्रबुद्ध व्यक्ति से मुलाकात होगी और जीवन को नई दिशा मिलेगी। साथ ही दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आज आपको नौकरी मिलेगी और सामाजिक काम सफल होंगे। साथ ही दोस्तों, गणेश जी की कृपा से धार्मिक कार्यों का हिस्सा बनेंगे और मन आपका सकारात्मक रहेगा। साथ ही दोस्तों, किसी से विवाद न करें और कर्ज देने से बच के रहें। वहीं दोस्तों, कानूनी मामले आपके फिलहाल लंबित रहेंगे और सेहत आपका ठीक रहेगा। साथ ही दोस्तों, शत्रु पक्ष सक्रिय हो सकता है और किसी की बातों में बिल्कुल न आए। वहीं दोस्तों, आज किसी बात को लेकर परेशान हो सकती हैं, लेकिन यह दिक्कत दूर हो जाएगी। साथ ही दोस्तों, विरोधी पक्ष सक्रिय रहेगा और गैर जरूरी कार्यों में समय आपका नष्ट होगा। वहीं दोस्तों, आज का दिन अनुकूल रहेगा और भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आपकी कई योजनाएं समय पर पूरी होंगी और परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। साथ ही दोस्तों, कार्य क्षेत्र में आपको बड़ी सफलता मिलेगी और आप अपनी ऊर्जा से बहुत कुछ हासिल करेंगे। साथ ही दोस्तों, कठिन परिस्थितियों में कुछ लोगों का सहयोग आपको आसानी से मिल जाएगा। वहीं दोस्तों, आपके भौतिक सुखों में वृद्धि होगी और पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। साथ ही दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से आपको शुभ समाचार मिलेगा और जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। साथ ही दोस्तों, विचारपूर्ण होंगे और छोटे बच्चों को पेन गिफ्ट करें, आपके सारे काम बन जाएंगे। दोस्तों, अगर इन सभी बातों से आप सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश अवश्य लिख दें। धन्यवाद। दिन आपका शुभ रहे।